Hello everyone, welcome back to CAPF AC MENTORS. My name is Nishant Bhardwaj और ऐसा कहते हैं कि पढ़ने के लिए सिर्फ पढ़ने वालों की ज़रूरत होती है, पैसे की नहीं। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो कैसे भी पढ़ सकते हैं, ऐसा माना जाता है। तो CAPF AC MENTORS की टीम ने ये डिसाइड किया है कि those who want to prepare on their own, we are here to help you people. आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कोचिंग्स की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाते होंगे या फिर पहले कोचिंग कर चुके होंगे, थोड़ा बहुत ब्रशअप की ज़रूरत है आपको, और उसके लिए आप पूरी फ़ीस पे करना नॉट अ गुड थॉट। तो उसी सीरीज़ में हमारा ये पहला वीडियो आपको ये बताने के लिए है कि आपको कौन-कौन सी बुक पढ़नी है। ठीक है, आप इस स्लाइड में लिखा देख भी रहे हैं, a complete book list for paper 1 and paper 2 for the upcoming CAPF AC 2024 exam. तो दोनों पेपर के लिए बताऊंगा मैं आपको कैसे क्या क्या पढ़ना है, कौन सी चीज़ कहाँ से लानी है, क्या सोर्स होगा उसका। ठीक है, इस वीडियो में सिर्फ हम इतनी ही बात करेंगे। और so I shall start now. The first and the most talk thing is current affairs. देखो, पहले बात तो ये कि you are free to choose anything, free to choose any source, but unfortunately in the market you do not have any source which is dedicated to CAPF AC exam plus CDS exam other than the Saransh, which CAPF AC MENTORS provides you free of cost. Yes guys, it is completely free of cost. और इसकी अच्छी बात यह है, जैसे CDS और CAPF में एग्ज़ाम आते हैं आपके डिफेंस रिलेटेड, ठीक है जी, साइंस एंड टेक रिलेटेड जो कि लेटेस्ट डेवलपमेंट हुए हैं, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स, ठीक है, और इसके अलावा इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में जो आपकी स्पीसीज या फिर कंजर्वेशन साइट्स जो भी न्यूज़ में है, इसके अलावा कोई और मेजर प्लेस इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ में है उसका मैप वगैरह, उसके आसपास की सारी जानकारियाँ, ठीक है, इसके अलावा स्कीम्स, गवर्नमेंट स्कीम्स, ठीक है, reports and indices, reports and indices, ठीक है, स्पोर्ट्स, sports, awards and appointments, awards and appointments. और एक चीज़ जो मैं मिस कर रहा हूँ सबसे अच्छी, जो बहुत पूछी जाती है दोनों ही एग्जाम्स में, international organisations, international organisation and other news. इसके अलावा एक सेक्शन और आता है इसमें मिसलेनियस का। मिसलेनियस में आपके सारे के सारे हिस्ट्री से related, history related, GI tag related, etcetera etcetera, ऐसे बहुत सारी थीम्स जो हैं जो कि कोर CAPF के एग्ज़ाम और CDS के एग्ज़ाम के लिए ही ज़रूरी हैं। ऐसी मैगजीन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी आपको CAPF AC MENTORS की वेबसाइट पर, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक भी शायद W W W dot CAPF AC MENTORS, आप गूगल पर टाइप करोगे ना CAPF AC MENTORS, सबसे पहले यही लिंक आएगा, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और एग्ज़ाम से पहले कम से कम आप टेन मंथ्स का टेन मंथ्स का करंट अफेयर पढ़ के जाओगे, ठीक है। तो आज से ही आप इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो और करंट अफेयर्स के लिए, वैसे तो ये मैगजीन काफ़ी है अपने आप में, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारा डाटा आपको ऐसा मिलता है जो आप Paper 2 में भी काम ला सकते हो लिखने के। इसमें क्या करते हैं हम लोग, इसमें आपका जो करंट अफेयर है वो तो कवर होगा ही होगा, प्लस उसके पीछे की जो बैकग्राउंड स्टोरी है या फिर इसका जो की कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी कवर होते हैं। तो आप पढ़ेंगे तो आपके न्यूज़ के साथ साथ उससे रिलेटेड की कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा, जो आपने पहले कभी पढ़ रखा होगा, और रिवीजन हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। ये तो हमारी बात हुई, लेकिन अगर आप इसको नहीं पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सिर्फ और सिर्फ न्यूज़पेपर रीडिंग, ठीक है। न्यूज़पेपर रीडिंग करिए आप, आप चाहें हिंदू पढ़िए या पढ़िए आप इंडियन एक्सप्रेस, इन्हीं दो में से कोई एक पढ़िए और इसके आप सेल्फ नोट्स बनाइए, ठीक है। अच्छा एक बात और, नोट मेकिंग, नोट मेकिंग और paper analysis, previous year paper analysis का एक वीडियो मैं अलग से लेकर आऊँगा, जहां पर मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह से नोट्स बनाएं जो आपके सदा बाहर रहें, हमेशा अपडेटेड रहें। प्लस आप प्रीवियस ईयर पेपर्स को कैसे एनालाइज करेंगे ताकि आपको ये पता लगे कि आने वाले एग्जाम में आपको एग्जाम के लिए कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे रेडी रहना है, ठीक है। ये हुआ आपका करंट अफेयर्स का। And trust me guys, it is a very good magazine, आपके मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स इससे कवर हो जाएंगे। अब करंट अफेयर्स का ऐसा सेक्शन था जो आपका Paper 1 प्लस Paper 2 दोनों में काम आता है, ठीक है। तो अभी हम पहले Paper 2 का एक सोर्स और देखते हैं।
Paper 2 में एक 25 नंबर की ग्रामर सेक्शन आता है, ठीक है। 25 नंबर एक सब्जेक्टिव पेपर में, ये समझ लो आपको फ्री के नंबर मिल रहे हैं, इनको आप कैसे भी छोड़ नहीं सकते, ठीक है। और इसको कवर करने के लिए मेरे पास जो सोर्स है, जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा, वो है ये नीतू सिंह मैडम की book from plinth to Paramount, ठीक है। इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझाई गई हैं चीज़ें आपको, सारे ग्रामर के रूल्स, ठीक है, बहुत सारी आपकी वोकैब वगैरह इसमें बहुत कुछ गिवन है। अगर आप इसको रोज़ अगर एक घंटा भी पढ़ेंगे तो आपकी इंग्लिश काफ़ी इंप्रूव हो जाएगी और CAPF और CDS के पेपर टैकल करने के लिए इनफ है, ठीक है। अगला सब्जेक्ट जो आता है हमारा साइंस, और जिन्होंने CDS का या सी सॉरी CAPF का पेपर पहले दिया है उनको पता होगा कि साइंस का कितना बड़ा रोल है। मेजॉरिटी क्वेश्चंस इससे आते हैं, मेजॉरिटी, मेजॉरिटी से मेरा मतलब है 30 से 35 क्वेश्चंस आने ही आने हैं। तो अब जो लोग साइंस बैकग्राउंड से हैं, जिन्होंने पीसीएम किया हुआ है या पीसीबी किया हुआ है और या फिर बीएससी मैथ्स से, बीएससी साइंस केमिस्ट्री या फिर बीएससी बायोलॉजी से किया हुआ है या फिर इंजीनियर्स हैं, उनके लिए तो थोड़ी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। वो लोग क्या कर सकते हैं कि आप सीधा नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ें, between the lines, between the lines मतलब कि एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, बिटवीन द लाइंस पढ़नी है आपको ये एनसीईआरटी नाइन्थ और टेंथ की। बट जो नॉन साइंस बैकग्राउंड से हैं उनको मेरी सलाह ये है कि आप लोग क्या करें कि क्लास सिक्स की एनसीईआरटी से पढ़ना स्टार्ट करें। देखो, हो सकता है कि आपने टेंथ तक साइंस पढ़ी हो, ठीक है, लेकिन टेंथ के बाद अपनी अपनी स्ट्रीम चेंज कर ली और फिर साइंस से आपका इतना टच नहीं रहा। तो अभी टाइम बहुत है और जितनी भी मैं बुक्स बताऊंगा आपको ये सारे के सारे 3 से 4 महीने में सब कवर हो जाएंगे अगर आप उनको रिलीजियसली एंड रेगुलरली पढ़ेंगे तो हो जाएंगे। तो जो नॉन साइंस बैकग्राउंड के लोग हैं उनको मेरा सजेशन ये है आप कि साइंस की NCERTs पढ़ेंगे आप from class sixth, then seventh, then eighth, then ninth, ठीक है जी, then ninth and then tenth, और इतना आप कर लेंगे। और अगर ये सारे डाटा आपके दिमाग में बैठ गया थोड़ा अच्छे से 2-3 बार रीडिंग करने के बाद, CAPF की हिस्ट्री में आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि साइंस का कोई भी क्वेश्चन एनसीईआरटी से बाहर आया हो, तो आपकी ये 35 क्वेश्चन तो श्योर शॉर्ट बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो साइंस आप इस तरह से कवर करेंगे और ज़रूरी नहीं इनमें आपको पैसा डालना है, थोड़ा इसके बारे में लास्ट में बात करूंगा, ठीक है। ज्योग्राफी कैसे कवर करनी है आपको, ज्योग्राफी करने के लिए आप क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी उठाएंगे, फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, ठीक है, ये कवर करेंगे आप। उसके बाद आपको पढ़नी है इंडिया की फिजिकल एनवायरनमेंट, ये भी क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी है। और उसके बाद कुछ एक टॉपिक ऐसे हैं जैसे कि आपके वेजिटेशन हुआ, vegetation, world biomes, biomes, clouds, ये चैप्टर्स कुछ एक ऐसे हैं जो आपको थोड़ा अच्छे से कवर नहीं मिलेंगे इनमें डिटेल्स वगैरह में। जैसे रिवर सिस्टम बहुत अच्छा है इसमें, ठीक है, वो पढ़ लीजिए आप। लेकिन कुछ एक टॉपिक ऐसे हैं जो आपको अच्छे से कवर नहीं कराए जाएंगे इसमें, जो नहीं कर पाएंगे आप, वो आप पढ़ेंगे जीसी लियोंग से। ये है जीसी लियोंग की किताब, थोड़ा इसको मैं, ये जीसी लियोंग की किताब है, ठीक है, ये पढ़नी है आपको। Certificate physical and human geography की ये किताब है, लेटेस्ट एडिशन पढ़ना है आपको, और इसमें भी पैसे डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, या फिर कौन कौन सी किताबें खरीदनी पड़ेंगी वो भी बता दूंगा मैं आपको, लास्ट में बताऊंगा। लेकिन हाँ, ये बुक आपको पढ़नी है फॉर सम स्पेसिफिक टॉपिक्स, सबके लिए नहीं पढ़नी है ये, ठीक है, मैं आपको पहले ही बता दूं। ये बुक तो आपको दोनों कवर टू कवर कवर नहीं, cover to cover, cover to cover पढ़नी है आपको। इसमें आपको सिलेक्टेड टॉपिक्स पढ़ने हैं, इसमें आपको पढ़ने हैं सिलेक्टेड टॉपिक्स, ठीक है जी। इसके बाद चलते हैं हम अपने बहुत ही प्यारे से सब्जेक्ट की तरफ और मेरे फेवरेट सब्जेक्ट की तरफ, जिसका नाम है इंडियन पॉलिटी। जब सब जगह हम NCERTs पढ़ रहे हैं तो यहाँ भी हम NCERTs को नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। और जब आप, अगर मान लो आप एक फ्रेशर हो और आप पहली बार पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो पॉलिटी, उस केस में मैं आपको बोलूँगा कि आप सबसे पहले ये बुक कवर करेंगे, Indian constitution at work, class eleventh की एनसीईआरटी है ये, एनसीईआरटी किताब है ये, ठीक है। जब ये कवर कर लेंगे उसके बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, ये बहुत ही मोस्ट टॉक्ड अबाउट बुक्स हैं ये, और इनके बारे में आपसे बात करूंगा अभी। पहली तो है आपकी एम लक्ष्मीकांत, दूसरी है आपकी डी डी बासु, ठीक है। अब देखो दोनों में डिफरेंस बता देता हूँ क्या है। दोनों पॉलिटी की किताब है, दोनों में सिमिलर टॉपिक्स कवर हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको दो ऑप्शन क्यों दे रहा हूँ, डिफरेंस बता देता हूँ। इसकी लैंग्वेज ईजी है, लैंग्वेज जो है वो ईजी है, इसकी थोड़ी सी, थोड़ी सी माइन्यूटली आपको हार्ड लग सकती है अगर आपकी मतलब इंग्लिश ज़्यादा अच्छी नहीं है तो, ठीक है। एक्सप्लेनेशन इसमें भले ही ज़्यादा है, इसमें एक्सप्लेनेशन ज़्यादा है, एक्सप्लेनेशन ज़्यादा है इसमें, ठीक है। इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कम है।
ठीक है, एक्सप्लेनेशन जो है इनका थोड़ा सा कम, थोड़ा सा, लेकिन आपके एग्जाम को टैकल करने के लिए मोर देन इनफ है। आपको पूरी किताब नहीं पढ़नी है, ठीक है जी। लेकिन अगर आप मुझसे मेरा पर्सनल ओपिनियन पूछें कि इन दोनों में से सर कौन सी किताब पढ़नी चाहिए है चाहिए, I would strongly recommend you D D Basu. और इसका रीज़न पता है क्या है? इसका रीज़न है जो इसकी एक्सेप्शन थे कि हार्ड लैंग्वेज और ये है, यही इसका रीज़न भी है। मैं आपको यही पढ़ने के लिए सजेस्ट भी करूँगा, क्योंकि अगर आप CAPF, CDS और CSE के एग्ज़ाम उठा के देखेंगे यूपीएससी के, उनके क्वेश्चंस में जो लैंग्वेज मिलेगी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस में, वो आपको एज इट इज़ मिल जाएगी इस बुक में। कभी कभी मेरे को ऐसा लगता है कि इसी बुक से उठा के क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, ठीक है। अभी लास्ट के CAPF का जो पेपर हुआ था सिक्स ऑफ अगस्त को, उसमें भी कई सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो, जो एकदम लैंग्वेज मैच कर रही थी इस बुक से, ठीक है। तो पढ़ने के लिए आप दोनों से पढ़ोगे, दोनों से आपको पॉलिटी बराबर समझ में आएगी, सारे टॉपिक एक जैसे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन कभी चेंज नहीं होता, जो इसमें लिखा होगा वही इसमें लिखा होगा, सब कुछ। लेकिन बात लैंग्वेज की है, इन्होंने इतना ज़्यादा ईजी कर दिया है लैंग्वेज को कि वो लैंग्वेज आपको पेपर में मिलेगी ही नहीं। लेकिन वहीं डी डी बासु ने अपना स्टैंडर्ड मेंटेन किया हुआ है, ठीक है। दोनों किताबें पूरी पूरी नहीं पढ़नी है, मैं आपको जैसे बता चुका हूँ पहले ही, बहुत लिमिटेड चैप्टर पढ़ने हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, कुछ चैप्टर छूट जाएँ अगर तो बुरा नहीं मानना, क्योंकि वो मैं आपको एनालिसिस कैसे करते हैं जब सिखाऊंगा तब प्रीवियस ईयर पेपर्स के एनालिसिस के बेसिस पे आपको पता लग जाएगा कि हाँ हमें इन बुक से कौन कौन से चैप्टर कवर करने हैं। जैसे कि मैं आपको बोलूँ, आपको प्रियम्बल पढ़ना है, प्रियम्बल पढ़ना है, ठीक है, आपको यूनियन टेरिटरीज पढ़नी है, ठीक है, एंड स्टेट्स, आपको फंडामेंटल राइट्स पढ़ने हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ पढ़नी है, डीपीएसपी पढ़नी है, ठीक है, आपको जुडिशरी पढ़नी है, पूरी जुडिशरी पढ़नी है आपको, supreme court, high court, district court and lower courts, ये भी पढ़ने हैं, इनसे भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और अगर इनके क्वेश्चंस आप देखोगे ना तो डी डी बासु की लैंग्वेज बहुत मैच करती है। देखो यार, फिर मैं बता दे रहा हूँ, पढ़ने के लिए आपको ईजी पड़ेगी लक्ष्मीकांत, ये मत कहना कि आ, क्या बता दिया, पढ़ने में लक्ष्मीकांत मज़ा आएगा, ईजी लैंग्वेज है बहुत ज़्यादा, लेकिन उनकी लैंग्वेज कुछ ऐसी है कि पढ़ने के बाद भी आप स्टेटमेंट को एलिमिनेट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो थोड़ा हार्ड लैंग्वेज समझ लो, अभी टाइम है, और डी डी बासु पढ़ लो, मेरे ख्याल से फ़ायदा रहेगा। वैसे आपकी चॉइस है, आप जो चाहो वो पढ़ सकते हो, ठीक है। जुडिशरी कवर करनी है आपको, आपको पार्लियामेंट कवर करना है, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर कवर करने हैं आपको, उसके बाद आपको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कवर करनी है। Constitutional bodies like National Commission for Backward Caste, Scheduled Tribes, Scheduled Caste, other caste, ये, ठीक है। और आपको क्या कवर करना है इसमें? प्रेसिडेंट, गवर्नर, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। ये चैप्टर बहुत बड़ा पड़ेगा आपको कवर करने के लिए। और क्या कवर करना है आपको इसमें? आपको इसमें एंटी डिफेक्शन लॉ पढ़ना है, ठीक है, एंटी डिफेक्शन। इसके अलावा आपको क्या पढ़नी है? आपको पढ़नी है लक्ष्मीकांत में हर चैप्टर के लास्ट में नोट्स एंड रेफरेंसेस, हर चैप्टर के लास्ट में नोट्स एंड रेफरेंसेस करके एक पेज दिया होता है, वो पेज आपको पढ़ना है इन सारे चैप्टर्स का, specially fundamental duties, fundamental rights और डीपीएसपी का। क्यों पढ़ना है? Let me tell you that. आपको पढ़ना है क्योंकि CAPF में, CAPF में और इस बार के अभी जो 2023 का Paper 2, CDS 2 जो हुआ है उसमें भी आया हुआ है ऐसा क्वेश्चन, जो जजमेंट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ना, case based judgment based question जो आते हैं, उन केसेस के नाम लिखे मिल जाते हैं आपको इन नोट्स एंड रेफरेंसेस वाले सेक्शन में। ये पढ़ना है। कुछ एक चैप्टर्स हो सकता है छूट गए हो मुझसे अभी, तो वो मैं आपको एनालिसिस करते हुए बताऊंगा, ठीक है, कैसे पढ़ना है उनको। तो कुल मिला के आपको पूरी बुक नहीं पढ़नी है, पूरी बुक तो इतनी मोटी कौन पढ़ेगा, 400-500 पेज की, ज़्यादा से ज़्यादा आपको 100-150 पेज पढ़ने हैं, हो जाएगा आपका, ठीक है। अब अगला जो सब्जेक्ट है वो कुछ ऐसा है कि आप कितना भी पढ़ लो, मुझे लग नहीं रहा कि यूपीएससी को बीट कर पाना किसी तरह से मुश्किल है। तो आपको क्या चाहिए, आप करो अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग हिस्ट्री के, आपको करने हैं अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग्स, बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करने हैं आपको, ठीक है जी। और उसके लिए आपका सबसे बेस्ट सोर्स है NCERT, ठीक है। आर एस शर्मा की ये NCERT क्लास 11th की एंशिएंट इंडिया के लिए, मिडिवल इंडिया के लिए भी NCERT, मिडिवल इंडिया के लिए भी NCERT, और Bipin Chandra for modern India. ये सारी की सारी NCERT आपको ओल्ड NCERT, NCERTs पढ़नी है, ओल्ड NCERTs पढ़नी है, ठीक है जी। लेटेस्ट खरीदोगे दिक्कत हो जाएगी। दूसरा इसी का एक रेलेवेंट जो सब्जेक्ट है उसको हम बोलते हैं आर्ट एंड कल्चर।
आर्ट एंड कल्चर। इसके लिए जो आपको पढ़ना है वो है क्लास इलेवेंथ का इंट्रोडक्शन टू इंडियन आर्ट, ये भी NCERT है क्लास इलेवेंथ की फाइन आर्ट्स की। और फिर इसी का आगे की जो कहानी है वो आपको पढ़ने को मिलेगी the introduction of the Indian art, ये आपको पढ़नी है क्लास ट्वेल्थ की, इसको पार्ट सेकंड भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्लास ट्वेल्थ की फाइन आर्ट्स की बुक है। ये किताबें आपको पढ़नी है कवर टू कवर, NCERT सारी आपको cover to cover complete cover करनी ही है। आप इनकी रीडिंग स्टार्ट करो और बहुत जल्दी मैं आपको नोट मेकिंग के लिए एक वीडियो लेके आऊँगा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कैसे नोट्स भी बनाने हैं, ठीक है। अगर मैं इसमें बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। इसके अलावा नई चीज़ जो देखने को मिली है CAPF में, CDS में तो होता था ऐसा कि माइक्रो और मैक्रो दोनों के क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन इस बार यूपीएससी ने बता दिया कि भाई हमारी नज़रों में माइक्रो और मैक्रो दोनों बराबर हैं। सो मच सो कि इस बार मैक्रो के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए CAPF के पेपर में, ठीक है। तो आपको इकोनॉमिक्स में माइक्रो इकोनॉमिक्स प्लस मैक्रो दोनों कवर करनी है, and for some basic knowledge you need to cover to you need to cover both the NCERTs of class 12th of microeconomics and class 12th macroeconomics. इसमें आप इलास्टिसिटी के न्यूमेरिकल्स देख सकते हैं, इलास्टिसिटी कैलकुलेट करने के न्यूमेरिकल्स, बट इसमें आपको कोई भी कैलकुलेशन या न्यूमेरिकल नहीं देखने हैं, ठीक है। ओनली थ्योरी पार्ट ये कवर करेंगे आप, क्योंकि ये थीम मानी जाती है कि माइक्रो इकोनॉमिक्स से ही क्वेश्चन आते हैं, बट इस बार ऐसा नहीं हुआ है, उन्होंने खेल गए यूपीएससी वाले, ठीक है। मैक्रो के क्वेश्चन भी पूछे हैं दबा के। For further things you need to cover Indian economy made simple by Jayant Parikshit, ठीक है। जयंत परीक्षित सर से मैं खुद पढ़ा हुआ हूँ, मेरे खुद के सर हैं, इन्होंने खुद की बुक है ये जयंत परीक्षित सर की, बहुत बढ़िया बुक है और ये टीचर भी बहुत शानदार हैं ये। लेकिन इसमें आपको सारे के सारे चैप्टर्स कवर नहीं करने हैं, आपको इसमें कवर चैप्टर कवर करने हैं, जैसे कि आपके एनपीए और बैंकिंग क्राइसिस हुआ ये कवर करना है, ठीक है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कवर करनी है, GST and black money cover करनी है, ये कवर नहीं करेंगे आप इससे, इकोनॉमिक सर्वे और ये ये भी कवर नहीं करेंगे, ठीक है। बेसिक्स ऑफ इकोनॉमिक्स आपके रिवाइज हो जाएंगे जो आप NCERT में पढ़ के आओगे अगर इसको पढ़ लोगे तो। मतलब ये एक ओवरऑल बुक है। अगर मैं आपको बोलूं कि हाँ आप थोड़े पैसे खर्च कर सकते हो या खरीद सकते हो, और NCERT आप अगर <clears throat> स्किप करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन आपको पहले तो NCERT ही कवर करनी चाहिए। मेरे ख्याल से आपको स्टेप वाइज स्टेप चलना चाहिए, ठीक है। ये बुक बहुत अच्छी है, मेरी खुद की पढ़ी हुई है, पाँच छः बार मैंने पढ़ी है, ठीक है। इसके अलावा वो एक रमेश सिंह भी आती है, वो भी मैंने पढ़ी हुई है, बट मेरे को ये ज़्यादा अच्छी लगी। इसकी लैंग्वेज बहुत ईजी है, ठीक है, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हैं और गुड बुक।
इसके अलावा एक जो चैप्टर जिसके बारे में बहुत अच्छा सोर्स मार्केट में कोई अवेलेबल नहीं है, वो है एनवायरनमेंट और इसका जो वेटेज है ये हर एग्ज़ाम में बढ़ता ही जा रहा है। कहाँ कभी एक क्वेश्चन भी नहीं आता था, आज पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, दस दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो एनसीईआरटी तो इसकी है नहीं कोई, अगर है भी तो एक <clears throat> क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी है एक, ठीक है, वो मत पढ़ो, वो बहुत बेसिक हो जाएगा आपके लिए। लेकिन आप क्या कर सकते हो, क्लास ट्वेल्थ की जो बायोलॉजी की किताब है एनसीईआरटी, उसमें यूनिट नंबर टेन है इकोलॉजी करके, इकोलॉजी करके आप ये पढ़ेंगे, पहले ये यूनिट कवर करेंगे, उसके बाद आप एनवायरनमेंट की जो किताब है शंकर आईएएस की, इसकी डिजिटल कॉपी आपको मिल जाएगी ऑनलाइन इजीली, ठीक है, अगर आप खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो, वरना ये आराम से मिल जाएगी, ठीक है। इसके अलावा ये भी कवर करनी है आपको, इसमें कवर क्या करनी है, जैसे आपके कंजर्वेशन साइट्स हुए, कंजर्वेशन साइट्स, ठीक है, स्पीसीज, लॉज, ये सारी चीज़ें अच्छे से कवर करी गई हैं इसमें, और बेसिक्स जो होते हैं इकोलॉजी और एनवायरनमेंट के वो भी कवर करे गए हैं, तो you can refer to this book as well, ठीक है। इसके अलावा एनवायरनमेंट को कवर करने का एक तरीका और है कि आप गवर्नमेंट वेबसाइट्स रेगुलरली विजिट करेंगे, ठीक है। गवर्नमेंट वेबसाइट बोले तो जैसे कि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री की वेबसाइट, ठीक है, हेल्थ मिनिस्ट्री की वेबसाइट, आईयूसीएन की वेबसाइट, ठीक है, और इस तरह के सारे के सारे जो वेबसाइट्स हैं जो कि समय समय पर अलग अलग गाइडलाइंस एडवाइजरी निकालती हैं, ठीक है, या न कोई लॉ में अगर चेंज वगैरह होता है तो वो आपको गवर्नमेंट वेबसाइट से मिल जाएगा। ऑफकोर्स हम सारांश में भी कवर करते हैं उन चीज़ों को, न्यूज़पेपर से भी मिल जाएगा, तो अगर ना भी विजिट करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, आपके जो मोस्ट ऑथेंटिक सोर्सेज हैं एनवायरनमेंट के लिए वो आपके गवर्नमेंट सोर्सेज ही होंगे, क्योंकि mostly current affair based question पूछे जाते हैं एनवायरनमेंट से, ठीक है। तो आप ये बुक दोनों कवर कर लें एक बार, उसके बाद बेसिक्स स्ट्रॉन्ग रखें और करंट अफेयर्स पे ध्यान देते रहें, हो जाएगा। इसके अलावा दोनों ही एग्जाम डिफेंस के हैं, तो डिफेंस बेस्ड भी आपको पढ़ना है, और डिफेंस बेस्ड आपका टोटली करंट अफेयर बेस्ड आता है, और कुछ एक टॉपिक ऐसे हैं जो आपको कहीं कोई सोर्स नहीं मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल सारांश, ये एक आपका एकमात्र सोर्स है जो कि फ्रीली अवेलेबल है डिफेंस के एग्जाम्स को, डिफेंस रिलेटेड न्यूज़ को कवर करने के लिए, डिफेंस रिलेटेड आइटम्स को कवर करने के लिए, जिसमें आप डिफेंस एक्सरसाइजेस, ठीक है, और आपके जो टूल्स एंड इक्विपमेंट्स हैं वो, प्लस कोई न्यू डेवलपमेंट जो होगा, एनी न्यू डेवलपमेंट जो भी होगा वो आप सारांश से कवर कर सकते हो, ठीक है। जुलाई की भी आ चुकी है, आप पढ़ सकते हो, थोड़े बहुत दिनों में अगस्त की भी आ जाएगी। लेकिन कुछ एक ऐसे टॉपिक हैं जैसे कि आपकी इंटरनल सिक्योरिटी है, डिफेंस टेक्नोलॉजीज़ हैं, ठीक है, या फिर कंप्यूटर अवेयरनेस के भी क्वेश्चन देखे जा रहे हैं पिछले दो साल से, तो इसमें आप कहीं ना कहीं से आप इनको नोट्स जुगाड़िए, ठीक है। और अगर नहीं, देखो डिफेंस का तो शायद इंटरनल सिक्योरिटी डिफेंस का तो मॉड्यूल फ्रीली अवेलेबल हो जाएगा आपको CAPF AC MENTORS की यूट्यूब चैनल पर ही, ठीक है। और कंप्यूटर अवेयरनेस का भी हो जाएगा आने वाले टाइम में, ये फ्रीली अवेलेबल हो जाएगा। और इंटरनल सिक्योरिटी के क्वेश्चंस जो भी हैं CAPF वगैरह के, वो आपके सारांश में कवर हो जाएंगे। तो धीरे धीरे पढ़ोगे तो कवर हो जाएगा, लेकिन पढ़ने के लिए आपको ऑलरेडी बहुत कुछ दे दिया है मैंने, ठीक है। तो ये सारी किताबें आपको कवर करनी है आने वाले एग्जाम के लिए। देखो अब कुछ एक बातें और सुन लो, जैसे कि मैंने आपको ये तो बता दी सारी किताबें चाहिए होंगी, लेकिन उस सबसे पहले मैंने आपको ये भी बोला था कि पढ़ने वाले चाहिए। तो as long as you have one smartphone, ठीक है, एंड्रॉयड फ़ोन या अगर एप्पल जो भी, अगर अमीर आदमी हो तो smartphone with internet of course, plus one notebook and pen, you are good to go. आप अपनी प्रिपरेशन खुद कर सकते हो, ठीक है। आप प्ले स्टोर प्ले स्टोर पे जाएंगे और आप एक NCERT का एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, जिससे आपको सारी की सारी NCERT की किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम लेटेस्ट एडिशन मिल जाएगा, ठीक है, सारी डाउनलोड हो सकती हैं। बाकी कुछ एक टॉपिक ऐसे होंगे जो नहीं भी समझ में आएंगे आप, तो आप यूट्यूब की मदद से आप अपने फ़ोन पर देख सकते हो और अपनी आदत डालो लिखने की और नोट्स बनाने की। रही बात नोट मेकिंग की, तो नोट मेकिंग, ठीक है, कैसे करते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा आने वाले वीडियोस में। प्लस नोट मेकिंग में क्या लिखना है, ठीक है, किस तरह से आपको नोट्स ऐसे बनाने हैं कि वो हमेशा आपके अपडेटेड रहें, ऐसा स्कोप बना रहे और वो एग्जाम के लिए क्रिस्प और टू द पॉइंट हो। उसके लिए आपको चाहिए प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस करना आना चाहिए, ये भी मैं आपको सिखाऊंगा और एक ही वीडियो में दोनों चीज़ें सिखाऊंगा मैं आपको, ठीक है, आने वाले टाइम में ये कवर करना है। तो देखो ये भी फ्रीली अवेलेबल, ठीक है, सारी किताबें। लक्ष्मीकांत वगैरह का आपको डिजिटल वरना मिल जाए कहीं, लक्ष्मीकांत या डी डी बासु को मिल जाए ऑनलाइन, गूगल पर सर्च करना तो अच्छी बात है। इन केस नहीं मिलता है तो थोड़े बहुत रुपए खर्च कर लेना, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और NCERT इतनी महंगी भी नहीं आती हैं, साठ सत्तर रुपये की एक किताब आ जाती है, तो बहुत महंगी नहीं, अगर तीन चार सौ रुपये भी खर्च कर लोगे तो सारी NCERTs आ जाएंगी आपकी।
ये कर सकते हो आप। नोट मेकिंग अगर आपको आती है अच्छी बात है, लिखना स्टार्ट करो। एक हाईलाइटर लेके बैठो किताब में, एक पेन लेके बैठो। जब पहली बार रीडिंग करोगे तो आप उसको क्या करोगे, पेंसिल से अंडरलाइन करो, क्योंकि जब आप पहली बार पढ़ोगे ना आप NCERTs तो आपको सब कुछ इंपॉर्टेंट लगेगा, लेकिन आप दूसरी बार पढ़ोगे तो आपको पता होगा कि क्या क्या इंपॉर्टेंट है। क्यों पता लगेगा? क्योंकि आप पहले एक बार किताब पढ़ लोगे पूरी, उसके बाद उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखोगे। जब क्वेश्चंस देखोगे तो समझ में आएगा कि हाँ ये चीज़ें पूछी गई हैं और ये चीज़ें और पूछी जा सकती हैं। फिर आपको आप अपने हाईलाइटर से उसको हाईलाइट करोगे, ठीक है। तो ये मैं बात करना चाह रहा था आपसे। इसके अलावा देखो कई बार ऐसा होता है कि आप नहीं कवर कर पाते खुद अपनी तरफ से चीज़ें, ठीक है। तो आप कोई भी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो, और अगर आप CAPF AC MENTORS को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके लिए अभी दो बैच चल रहे हैं। पहला है आपका Sankalp, जो कि CAPF AC 2024 के लिए है। इसमें आपके Paper 1 प्लस Paper 2 दोनों कवर होंगे, Test Series कवर होगी, रिकॉर्डेड Lectures आपको मिलेंगे, ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, इसमें आप पढ़ सकते हो वीडियो पॉज करके। और जो लोग Paper 1 ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुके हैं और उनको Paper 2 में दिक्कत है राइटिंग में, Paper 2 में दिक्कत है फॉर राइटिंग, ठीक है, Paper 2 अब सब्जेक्टिव होता है, आपको पता ही होगा, तो उनके लिए ये विजेता बैच चलाया गया है, ठीक है। और ट्रस्ट मी, इनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आए हैं जो हमने 2023 में चलाया है। 2022 के भी बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, 23 में तो नंबर और बढ़ गया है, और 24 में आप बहुत फ़ायदा लेने वाले हैं इससे, ठीक है। आप ज़्यादा एडवर्टीजमेंट कुछ नहीं है, आप चाहो तो उनको विजिट कर सकते हो, बातचीत करके देख लो, ठीक है। ये नंबर वगैरह दिए हुए हैं, टीम से बात कर लो आप, और आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। ये इनके फीचर्स वगैरह लिखे हुए क्या क्या कवर कराएंगे, और कराएंगे मतलब कवर कराएंगे ही। इसमें साइंस तो है, मैं खुद ही कवर कराऊंगा, साइंस मैं कवर करा रहा हूँ, ठीक है। तो ये सब बातें मुझे करनी थी इस वीडियो में, बुक लिस्ट बता दिया आपको। आगे और रिजल्ट अपडेट का वीडियो है वो मैं लेके आऊँगा जल्दी, ठीक है। और जो लोग पास हो रहे हैं उनके लिए क्या करना है वो भी बताऊंगा। नोट मेकिंग और इसकी वीडियो भी आगे जल्दी आएगी। फिलहाल आपको ये बुक कवर करनी ही करनी है अपनी तरफ से, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक थैंक यू एंड Jai Hind.